बाईयों वैसे तो यह नीलगा है जो खेतों में प्रवेश करती है तो हमें भूत गुश्सा भी आथा है और सूचते हैं हमें भूत नुक्सम पहुंचाती है लेकिन जैसे आज मैंने इस नर नीलगाय देखो इस बात पर ध्यान दो यह मादा नहीं नर है यानकि हम यह नहीं कह सकते कि इसके पेट में बच्चा है जब इस नर नीलगाय को मैंने इस हालत में देखा पहले तो मैं सोच रहा था कि एपेट के नीचे जब यह खड़ी थी तो मैं इसके काफी सिलो सिलो दिहरे दिरे छपके इसके पाँ जा रहा कि नजदी जा कि इसका वीडियो बनाऊँगा या पिक लूँगा लेकिन जब मैंने इसकी इस्तिती देखी मुझे देखके यह चलने लगी दिहरे दिरे तो मुझे अंधर ये अंधर बहुत बुरा लगा कि आखिर इस जंगली जानवर चाय खेतों में यह कोई नुक्सान ही कर दे लेकिन इस इस्तिती में देखकर मुझे बहुत बुरा लगा पर दोस्तों यहां कुछ लोग खेतों में काम कर रहे थे उनसे जब मैंने पूंचा कि आखिर यह कितने दिन से है और इसके पेट में यह हो क्या रहा है तो एक किसान ने कहा की दो नर थे इन बहुत बहांकर यह दुआ यानि लड़ाई होई और उस समय एक जो बड़ा नर था उसने इसको नीचे ग्रा दिया और यह बहुत जोर से पकारने लगा तो कुछ आसपास के खेतों में काम करने वाले लोगों भाग के इसको छुड़ाया लेकिन उसी कि दोनों नर नील गायक के जगड़े में इसके पेट में चोट लग गई है यह ज़्यादा दिन तक साइद ना रह पाए